नमस्कार प्रिय दर्शकों, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, जहां मैंने लिखा है कि पूरे 10 महीनों में शनि ने बिछा लिया है कन्या राशि वाले जातकों के लिए सफलता का जाल। 3 दिन बाद से आपको दिखने लगेगा शनि देव का अद्भुत कमाल। शनि देव जो कि आपके पंचम भाव के स्वामी हैं और षष्ठम भाव के स्वामी हैं, वर्तमान समय में ये आपके षष्ठम भाव में संचरण कर रहे हैं, किंतु 4 नवंबर 2023 को पूरे 140 दिन पश्चात शनि देव वक्री से मार्गी होंगे। और ध्यान यही रखना है कि शनि देव आपकी कुंडली के एक मूल त्रिकोण स्थान के स्वामी हैं, ये कभी भी आपको अशुभ फल देने की स्थिति को एक्टिवेट नहीं करते हैं। और ये अपनी मूल त्रिकोण राशि में होते हुए भी बहुत से लोग आपको कहेंगे कि शनि देव इस स्थान पर अच्छे लाभ नहीं देंगे, किंतु आपके जीवन में अद्भुत रूप से 4 नवंबर के बाद शनि देव इस स्थान पर बैठकर भी बड़े अच्छे लाभ देने जा रहे हैं। क्या-क्या लाभ देखने को मिलेंगे झटपट जान लीजिए। मैंने आपको बताया कि शनि देव आपकी कुंडली के मूल त्रिकोण भाव के स्वामी हैं। इस स्थान पर आकर ये कमजोर जरूर से होते हैं, किंतु आपको नकारात्मक रिजल्ट नहीं, इनके सकारात्मक रिजल्ट्स में कुछ मात्रा के अंदर, कुछ परसेंटेज के अंदर इनके प्रभाव आपके लिए शुभत्व स्वरूप में कम होंगे, किंतु देना इनको आपको शुभ फल ही है, क्योंकि आपकी कुंडली में ये बाध्य होते हैं शुभ फल देने के लिए। पहली स्थिति में शनि देव जब वक्री से मार्गी होंगे, अपनी मूल त्रिकोण राशि का शुद्ध फल आपके लिए बनाएंगे। आपकी जॉब में अनुभूति करना प्रारंभ कीजिएगा। जो लोग आपकी लेग पुलिंग कर रहे थे, जो लोग आपको आगे बढ़ने से रोक रहे थे, आपके प्रति आपके ही कर्म क्षेत्र में राजनीति का षड्यंत्र रचा जा रहा था, उससे आपको मुक्त करने जा रहे हैं। आपकी जॉब में प्रमोशन ड्यू है, एप्रिसिएशंस की कमी का योग बना हुआ है, बॉस से नहीं बन रही है, अपने साथ कार्य करने वालों से नहीं बन रही है। 4 नवंबर के बाद देखिएगा धीरे धीरे चीजें बहुत अच्छे तरीके से आपके फेवर में आना प्रारंभ होगी। रोग से लंबे समय से यदि कोई व्यक्ति जूझ रहा है, रोग के अंदर आपके स्वास्थ्य दृष्टिकोण की स्थिति में आपको पुष्टता दिखना प्रारंभ होगी। अगर कर्ज की स्थिति बन चुकी है, कोई लोन है जो रातों रात आपके ऊपर नींदें उड़ा चुका है रातों की, समझ नहीं आ रहा है कि कैसे इस अवस्था से बाहर निकलें, अब देखिएगा इस स्थान पर बैठकर शनि महाराज इस मानसिक तनाव से बाहर निकलने के कैसे रास्ते आपके लिए खोलते हुए पाए जाते हैं।
विद्यार्थी हैं, कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, पिछले लंबे समय से लगातार किसी ना किसी कारणवश विद्या क्षेत्र के अंदर कंपटीशन में आपको असफलता का योग देखने को मिल रहा था, शनि देव वक्री से मार्गी होकर इस स्थान का बड़ा अच्छा लाभ देते हुए पाए जाएंगे। कंपटीशन में आपको विजेता का पद दिलाते हैं। आप ध्यान रखिएगा, ये कमजोर हुआ है, इसकी ताकत खत्म नहीं हुई है, इसकी परसेंटेज की स्थिति में कमी आई है इस स्थान पर आकर, किंतु शुभ फल तो इनको देना ही है। साथ में ही कोई कोर्ट कचहरी मुकदमा की स्थिति का योग चल रहा है, इसमें आपको विजेता का पद दिलाने की बाध्यता शनि महाराज अपने हाथ ले लेंगे। इसी के साथ में यदि आपके ऊपर किसी भी प्रकार से मानसिक तनाव की स्थितियां बन रही है, उनको भी रिमूव करते हुए शत्रुहंता का कार्य करने जा रहे हैं इस स्थान पर शनि महाराज। शनि देव के हाथ में तीन दृष्टियां होती है, जहां ये बैठते हैं उस स्थान से तीसरे घर को देखते हैं, सातवें घर को देखते हैं और दसवें घर को देखते हैं। और जब कोई ग्रह कुंडली का कारक ग्रह होता है तो उसकी दृष्टियां भी आपको उस स्थान का शुभ फल देने की बाध्यता बनाती है। कार्यक्रम को पूरा देखिएगा, आपको झटपट समझाने जा रहा हूं कि शनि देव के आने वाले समय में आपके जीवन में क्या बड़े बदलाव दिखने वाले हैं। जब शनि देव यहां से अपनी तीसरी दृष्टि आपके अष्टम भाव पर डालेंगे, ये मानसिक तनाव, टेंशन, डिप्रेशन को रिमूव करेंगे। जो कार्यों में रुकावटें आ रही थी उसे थोड़ा स्लो प्रोसेस के अंदर, किंतु उन रुकावटों को आपके जीवन से समाप्त करते हुए पाए जाएंगे। बनते बनते जो कार्य आपके रुक रहे थे वो अब धीरे धीरे होंगे, क्योंकि इस स्थान पर शनि महाराज खुद भी बलवान नहीं है, किंतु धीरे धीरे सही, किंतु पिछले समय में तो राहु महाराज ने बहुत लंबे समय तक आपके कार्यों को लगातार रोक कर रखा। अब आप दौड़ोगे नहीं, किंतु चलते निरंतर रहोगे, ये आप आज ही लिख कर रख लीजिए। यहां से दृष्टि देंगे आपके द्वादश भाव पर, फिजूल के खर्चे रोकेंगे, हॉस्पिटलाइज खर्चा यदि आपको देखने को मिल रहा था वो समाप्त करेंगे। इसी के साथ में आप विदेश से संबंधित कोई जॉब का प्रयास कर रहे हैं, विदेश का पीआर प्रयास कर रहे हैं, विदेश के अंदर आप अपना वीजा फाइल करने का प्रयास कर रहे हैं, इनमें भी आपको सफलता दिलाने की बाध्यता लेते हैं इस स्थान पर बैठकर शनि महाराज। 8, 9 और 10 दशम दृष्टि जाएगी इनकी पराक्रम भाव पर। और शनि है क्या, तो ये है आपके न्याय प्रिय ग्रह। और न्याय प्रिय ग्रह की बाध्यता होती है कि जैसा आप कार्य कर रहे हो, जैसा आप कर्म कर रहे हो, उस प्रकार के रिजल्ट इनको देने ही पड़ेंगे। इस स्थिति के लिए ये बाध्य होते हैं। पिछले समय में मेहनत के बाद भी आपके सामने रिजल्ट नहीं निकल कर आ पा रहे थे, किंतु अब देखिएगा आपके लिए बेहद श्रेष्ठ रूप में रिजल्ट की स्थितियों को एक्टिवेट करेंगे शनि महाराज।
अब आपके मन में प्रश्न आएगा कि कन्या राशि कन्या लग्न के जातक तो लाखों करोड़ों होंगे, क्या सभी के लिए शनि महाराज का समान फल होगा? तो आज आपको एक और कड़ी जोड़ते हुए ज्योतिष के एक और सूत्र से अवगत कराने जा रहा हूं और इसे अपनी कुंडली में खोज लीजिएगा, क्योंकि आज आपके पास एक नहीं दो दो पावर के साथ शनि महाराज का लाभ आपके लिए निर्मित होता हुआ दिखाई दे सकता है यदि आपकी कुंडली में भी यह योग बना हुआ है। पहली स्थिति में यदि आपकी कुंडली से लग्न से छठवें घर में, लग्न से आठवें घर में, लग्न से बारहवें घर में, इन स्थानों पर शनि महाराज विराजित हैं, जहां नंबर एक लिखा है तो आप अष्टम भाव में ही होता है। ऐसी स्थिति के अंदर यदि शनि महाराज विराजित हैं तो यहां पर ये आपको शुभ फल नहीं दे पाएंगे, क्योंकि इन स्थानों पर शनि देव को स्थान दोष लग जाता है। अन्यत्र स्थान पर जहां कहीं विराजित हो तो शास्त्र कहता है अगर आपकी कुंडली में आपका कारक ग्रह एक अच्छे भाव में विराजित है, फिर चाहे वो गोचर में छह आठ बारह में भी चला जाए, आपके लिए शुभ फल देने की बाध्यता उसके हाथ में होती है। उसके शुभ फल देने की परसेंटेज कम होगी, किंतु शुभ फल जरूर से देगा। किंतु मैंने आपको बताया कि एक और सूत्र आपकी कुंडली पर काम कर रहा है। जहां ये आपके पंचमेश हैं वहां ये षष्ठेश भी हैं और त्रिक भाव के स्वामी हैं। अपनी कुंडली को खोल लीजिए और यदि ये छह, आठ और बारह में भी आपकी कुंडली में बने हुए हैं, किंतु यदि कन्या लग्न के आधार पर आपकी कुंडली में बुध महाराज एक अच्छे भाव में डिग्री वाइज बलाबल लेकर बैठे हैं, तो ये त्रिक भाव में होने के पश्चात भी आपकी कुंडली में विपरीत राजयोग बनाएंगे और ये विपरीत राजयोग व्यक्ति को बेहद अच्छे लाभ देता है, क्योंकि आपकी कुंडली का ये कारक ग्रह है और कारक ग्रह विपरीत राजयोग में आ जाए आपके लिए बहुत अच्छे लाभ देता है। तो कुंडली के अंदर एक अवस्था को देखिए, पहले स्थिति में छह आठ बारह में नहीं होना चाहिए, अगर है तो फिर बुध को देखिए कि बुध आपकी कुंडली में कहां विराजित है। अगर बुध की स्थिति अच्छे भाव में बनी हुई है, डिग्री वाइज बलवान बना हुआ है, तो चार दिन पश्चात शनि महाराज आपको अपना कमाल, अपना जलवा दिखाने जा रहे हैं, इसमें किसी प्रकार का संकोच नहीं है। शनि महाराज का आशीर्वाद आज से चार दिन पश्चात कैसे प्राप्त किया जाए कि अगर अच्छे भाव में शनि बने हुए हैं तो तो निश्चित रूप से आपको अच्छे लाभ देंगे। त्रिक भाव में भी बने हुए हैं तो बुध की प्लेसमेंट आपको बताएगी कि शनिदेव कैसे लाभ दे रहे हैं, किंतु यदि त्रिक भाव में है या फिर अच्छे भाव में बने हुए हैं, आज से चार नवंबर के पश्चात एक संकल्प कीजिए, ओम शन शनैश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप करने का नियम मैं करूंगा करूंगी।
शनि चालीसा का पाठ करना या सुनना, दोनों में से जो भी संभवत स्थिति आपके लिए बनती है, अगर ये प्रयोजन आपने 4 नवंबर के बाद से प्रारंभ किया, ये आकस्मिक लाभ दे देकर आपका पेट भर देंगे। इसमें किसी प्रकार का संकोच नहीं है, इसे आजमा कर देख लीजिएगा। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको पसंद आएगी। कल फिर से एक नई जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।